Hello everyone, welcome to Study Simplified. In today's class we are going to do Marathas, but इससे पहले जैसा कि आज इंडिपेंडेंस डे है तो मैं एक शायरी बोलना चाहूँगी। हम सबको पता है कि सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे है, राइट? तो एक शायरी मैं बोलना चाहूँगी, सुनिएगा। इश्क तो करता है हर कोई, महबूब पे मरता है हर कोई, कभी वतन को महबूब बना कर देखो, तुझ पर मरेगा हर कोई। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। तो फ्रेंड्स, ये मेरा खुद का इन्वेंशन नहीं है, ये मैंने कहीं पढ़ा था, मुझे अच्छा लगा तो मैंने आप लोग से शेयर किया। तो चलिए आज की क्लास के तरफ हम बढ़ते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं शिवाजी के बारे में, ओके? तो इससे पहले हम लोग देख लेते हैं लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या करा था। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि जब औरंगज़ेब रूल कर रहा था, ठीक है, औरंगज़ेब के टाइम की बात है, औरंगज़ेब जब रूल कर रहा था तो उनके टाइम में शिवाजी जो थे वो मोस्ट पावरफुल Maratha King बन के इमर्ज किए, ठीक है। एंड ये इतने पावरफुल थे कि इसको औरंगज़ेब भी हरा नहीं पा रहा था, ठीक है। वो कई बार तो कुछ कॉन्स्पिरेसी भी रचा जिसमें उन्होंने शिवाजी को अपने कोर्ट में बुला के कैप्चर कर लिया, बट शिवाजी वहाँ से किसी तरीके से भागने के लिए कामयाब हो गए थे। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं डिटेल में। तो देखो शिवाजी के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस निकल के बनते हैं एंड यहाँ पे ईयर याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ईयर्स मिलेंगे, मैं पहले ही बता दे रही हूँ, और आपको ईयर्स याद करना है, बहुत सारे ईयर्स हैं शिवाजी के टॉपिक में। तो चलिए आज हम शिवाजी एंड उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखेंगे। तो देखिए, Shivaji was born at Shivneri fort in 1627। तो सबसे पहले शिवाजी का बर्थ कब हुआ था? 1627 में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो महाराष्ट्र में शिवनेरी एक जगह है और वहाँ का जो फोर्ट है शिवनेरी फोर्ट के नाम से जाना जाता है, तो वहीं पे उनका बर्थ हुआ था। तो यहाँ, यहाँ से एक क्वेश्चन निकल गया, आप इसको याद रखिएगा। अगर बात किया जाए उनके फैमिली बैकग्राउंड की, तो उनके जो फादर थे उनका नाम था शाहजी भोंसले एंड मदर का नाम था जीजाबाई, ओके। फादर का नाम था शाहजी भोसले, मदर का नाम था जीजाबाई। अगर रिलीजियस टीचर की बात करें, जो उनके आध्यात्मिक गुरु थे, उनका नाम था समर्थ रामदास। तो ये कई बार क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, ठीक है। इनकी मदद से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है एंड इनके जो रिलीजियस गुरु हैं समर्थ रामदास, यहाँ से भी क्वेश्चन SSC एंड Railways में पूछा जा चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर बात करें तो इनके एक और गुरु थे, ठीक है, जिनका नाम था दादाजी कोंडादेव। तो ये कौन थे? तो ये पॉलिटिकल गुरु होते थे, ठीक है। तो इनके पॉलिटिकल गुरु का नाम था दादाजी कोंडादेव। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, ये वीवीआई है, आप इसको मार्क कर लीजिए, ठीक है। अब देखो, मैंने बताया कि उनका जो बर्थ हुआ वो 1627 में हुआ, फिर बहुत कम उम्र में ही ये बहुत सारे कॉन्क्वेस्ट किए हैं। तो हम लोग एक एक करके देखते हैं। आप ये जो पैराग्राफ देख पा रहे हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट जो हमें याद करना है, ही कॉन्कर्ड मेनी फोर्ट्स, उसमें से दो हमें याद करना है जो प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है, वो है सिंगर, ठीक है, सिंगर ये कहाँ पे, बीजापुर में, ठीक है। तो फोर्ट ऑफ सिंगर को इन्होंने कॉन्कर किया किस ईयर में, 1643 में। एंड दूसरा है फोर्ट ऑफ पुरंदर, जिसको इन्होंने कॉन्क्वेस्ट किया कब, 1648 में। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम दो फोर्ट के बारे में ही देखेंगे, सिंगर का किला एंड पुरंदर का किला। तो ये दोनों किला इन्होंने कब जीत हासिल किया, तो एक को किया 1643 में एंड दूसरे को 1648 में। तो आप इसको लर्न करते चलिए साथ साथ में, तो आपको ईजी पड़ेगा, ठीक है। तो ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसको मार्क कर लीजिए, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। अगर बात करें नेक्स्ट, तो यहाँ पे अफजल खान जो कि सूबेदार थे आदिल शाह के, आदिल शाह जो थे रूलर ऑफ बीजापुर थे, ठीक है। तो ये अफजल खान को भेजते हैं शिवाजी को मारने के लिए, ठीक है। बट यहाँ पे शिवाजी को पता रहता है कि वो लोग कुछ ना कुछ कॉन्स्पिरेसी रच रहे हैं, तो वो पहले से ही होशियार रहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अफजल खान आता है, उनसे मिलता है और पीठ पीछे खंजर वार कर देता है उनके पीठ पे, ठीक है। तो शिवाजी उस समय क्या करते हैं ना कि स्टील का पूरा ड्रेस पहन के आते हैं ऐसा कुछ, तो वो सावधान रहते हैं पहले से ही और वो अपने आर्मी को जंगल में छुपा के रखते हैं। तो जैसे ही अफजल खान उनके ऊपर वार करता है ना, तो बस ये उसको पकड़ लेते हैं और ये उनका ही मर्डर कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है, ये ईयर इंपॉर्टेंट है, अफजल खान, ठीक है, was killed by Shivaji in 1659। दो किला हम लोग देख लिए, 1643 एंड 1648, ठीक है। उसके बाद 11 साल का गैप हुआ, उस समय Afzal Khan was killed by Shivaji in 1659। अब हम एक और पर्सन के बारे में पढ़ेंगे, वो भी शिवाजी के द्वारा मारा जाता है, तो उसका नाम क्या होता है, सिस्टा खान। अब ये कौन था, तो he was governor of Deccan and was deputed by Aurangzeb. Aurangzeb इसको भेजता है, ठीक है, कि शिवाजी को तुम जाओ मार के आओ। तो Sista Khan was also murdered by Shivaji in 1663। तो आप यहाँ से याद रखिएगा, जो अफजल खान थे वो 1659 में उनका मर्डर होता है by by Shivaji and Sista Khan का मर्डर होता है 1663 में बाई शिवाजी, ठीक है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैं बार बार आपको बोल रही हूँ, ठीक है। एंड इसी टाइम जो शिवाजी थे वो क्या करते हैं, सूरत को प्लंडर करते हैं, ठीक है। 1664 ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो शिवाजी ने दो टाइम सूरत को प्लंडर किया था, एक हो गया 1664 और एक हम आगे देखेंगे जो कि 1670 का टाइम है। तो यहाँ से क्वेश्चन आता है, बहुत बार पूछा गया, तो आपको ईयर्स याद करना है इसमें, ठीक है। अगर बात करें आगे तो देखो राजा जय सिंह जो कि आमेर इन जयपुर वहाँ के किंग हुआ करते थे, तो औरंगज़ेब उसको अपॉइंट करते कि जाओ तुम शिवाजी को किसी तरह से हमारे पास लेकर आओ। तो राजा जय सिंह और शिवाजी, ठीक है, ये लोग आमने सामने आते हैं, फिर शिवाजी को पता चल जाता है कि ये मुग़ल के द्वारा भेजे गए हैं, तो इनके बीच में ट्रीटी ऑफ पुरंदर होता है जो कि 1665 का है। आप इसको याद रखिएगा। एक पुरंदर का किला जो शिवाजी ने जीता था वो 1648 का था, ठीक है, पुरंदर का किला जिसको बोलते हैं, तो वो दूसरा था। और ये ट्रीटी ऑफ पुरंदर है जिसमें जो कि 1665 में हुआ था, और इसमें किसके बीच ट्रीटी हुआ था, तो शिवाजी एंड मुगल्स के बीच में ये ट्रीटी हुआ था। एंड इसमें क्या हुआ था, तो Shivaji seized some forts to Mughal and paid a visit to Mughal court at Agra. तो आप इसमें याद रखिएगा शिवाजी के पास टोटल 45 फोर्ट्स हुआ करते थे जो उन्होंने जीता था, ठीक है। तो 45 में 23, 23 फोर्ट्स उन्होंने सीज कर दिया, मतलब मुगल्स को दे दिया था। किसमें, ट्रीटी ऑफ पुरंदर में। इसलिए वी वी आई है, आप इसको स्टार मार्क कर लीजिए, ठीक है। 23 फोर्ट्स आउट ऑफ 45 उन्होंने सीज कर दिया था मुगल्स को ट्रीटी ऑफ पुरंदर में, ठीक है। और देखो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि वो मुगल के कोर्ट में भी गए, तो ये वही टाइम है जब औरंगज़ेब उनको मिलने के लिए बुलाते हैं एंड उनको धोखा से कैप्चर कर लेते हैं, कैप्चर करके जयपुर महल, ठीक है, जयपुर महल में रख लेते हैं। जयपुर जगह नहीं है, आगरा जगह है, मगर जो महल था वो जयपुर महल था, वहाँ पे उनको कैप्चर करके रख लेते हैं, बट शिवाजी किसी तरह वहाँ से स्केप कर जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एंड यहाँ से एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, जैसे कि शिवाजी ने, वो हिंदू थे, ठीक है, तो उनको ना हिंदवा धर्मोद्धक भी बोला जाता था, हिंदवा धर्मोद्धरक, ओके, इसका मतलब होता है प्रोटेक्टर ऑफ हिंदुज़म। तो ये टाइटल किसने अज्यूम किया था, कई बार क्वेश्चन आता है who assume the title of Hindava Dharmodhharka, तो इसका आंसर हो जाएगा शिवाजी, ओके। तो आप लोग ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो सबसे लास्ट शिवाजी का कॉन्क्वेस्ट था वो कर्नाटका वाला था, जो कि सिक्सटीन सिक्स, सिक्सटीन सेवेंटी सेवन का था एंड 1680 में तो उनकी डेथ हो जाती है। तो जो सबसे लास्ट कॉन्क्वेस्ट था उनका 1677 वाला था, जिसको बोलते हैं जंजीरा, ठीक है। जंजीरा जो था, कॉन्क्वेस्ट ऑफ जंजीरा कर्नाटका वाला, ये इनका लास्ट था। तो यहाँ से भी क्वेश्चन निकल के आता है, तो आप इसको याद रखिएगा, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें हम लोग कितने सारे ईयर्स कर लिए ना, तो आपको ईयर यहाँ पे लर्न करना ही है। अब हम एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ आते हैं, तो शिवाजी का जो टेरिटरी था वो बेसिकली थ्री प्रोविंस में डिवाइड था, है ना। अब जो जितने भी प्रोविंस थे, थ्री प्रोविंस थे और तीनों के अंदर उन्होंने वॉइसरॉय रखा था। अब ये जो प्रोविंस है ये डिवाइडेड था थ्री पार्ट्स में, ठीक है।
उनके पास तीन प्रोविंस था and each province were divided into three parts. अब कौन कौन था? तो सबसे बड़ा पार्ट जो था उसको प्रांत बोलते थे, ठीक है, जो कि सब डिवाइडेड था परांगना में एंड वो सब डिवाइडेड था तरफ में, ठीक है। सॉरी, परांगना एंड तरफ दोनों एक ही चीज़ है। फर्स्ट आ गया परंत, सेकंड आ गया परांगना एंड थर्ड आ गया विलेज। ओके, परांगना एंड तरफ बोथ आर सेम, तो आप याद रखिएगा। Province was divided into prants which was further divided into pargana और तरफ्स and the last unit was, lowest unit was village, ठीक है। एंड विलेज के जो हेड होते थे वो होते थे पटेल, जो हेडमैन होते थे, ठीक है। तो आप बस इतना याद रखिएगा, ज़्यादा कुछ है नहीं एडमिनिस्ट्रेशन में देखने के लिए। बट एक चीज़ जहाँ से हमेशा क्वेश्चन आता है, अष्ट प्रधान, ठीक है। शिवाजी के कोर्ट में अष्ट प्रधान होते थे। अब ये कौन थे? तो ये एट मिनिस्टर्स थे, हम बोल सकते हैं, ठीक है, मिनिस्टर्स हुआ करते थे। अच्छा आप बताइए, मैंने आपको अष्ट दिग्गज के बारे में बताया था जब हम विजयनगर किंगडम कर रहे थे, तो मैंने आपको अष्ट दिग्गज बताया था। वो क्या हुआ करते थे? वो एट तेलुगु पोएट्स हुआ करते थे, याद है आपको? तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे अष्ट प्रधान है एंड अष्ट प्रधान were eight ministers in court of Shivaji, ठीक है। तो इसमें क्या होता था, ये जो मिनिस्टर्स होते थे they were not collective responsibility, मतलब they there was no collective responsibility and each minister was directly responsible to Shivaji, ठीक है। तो आपको बस इतना याद रखना है। एंड इनका जो अष्ट प्रधान है इनके नाम याद रखना है और इनका क्या काम था, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में पूछा गया शिवाजी से अगर क्वेश्चन बनता है तो यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं। तो देखो सबसे पहला जो आता है वो पेशवा हुआ करते थे, जिसको मुख्य प्रधान बोला जाता था, ठीक है। एंड ये क्या होते थे, तो ये प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। जैसे मुगल के टाइम में वजीर होता था ना, प्राइम मिनिस्टर जो सबसे हेड होता था, सेम ऐसे ही जो पेशवा होता था वो प्राइम मिनिस्टर हुआ करता था, ठीक है, मुख्य प्रधान, ठीक है। सेकंड वाला जो है उसको बोलते हैं अमात्य या तो फिर मजुमदार, तो ये होते थे revenue and finance minister. Third वाले जो होते थे वाके नवीस, जिसको मंत्री बोलते थे, वो होम मिनिस्टर होता था, ठीक है। गुप्तचर हुआ करता था, वो बेसिकली ध्यान रखता था कि कोई कॉन्स्पिरेसी तो नहीं रची जा रही है, एंड जो भी गुप्तचर का काम हुआ करता था वो देखता था, ठीक है। फोर्थ वाले की बात की जाए तो सुमंत, सुमंत को दाबीर भी बोलते थे and he was foreign minister, जो भी फॉरेन अफेयर्स है वो कंट्रोल करता था। फिफ्थ वाले की बात की जाए तो सचिव, जो कि होता था हेड ऑफ रॉयल करस्पॉन्डेंस, मतलब चिट्ठी इधर से उधर करने वाला, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन रिलेटेड जो भी काम था वो करता था सचिव, ठीक है। सिक्स्थ की बात की जाए तो ये होते थे सरदार या तो पंडित राव जिसको बोलते थे, तो he was head of religious affairs. अब देखो पंडित साहब समझ रहे हैं ना, ये धर्म पूजा रिलेटेड है, तो उसी से आप मैच कर लीजिएगा। He was head of religious affairs, जो भी वहाँ के यज्ञ पूजा वगैरह करवाता था उसको सरदार बोलते थे या तो पंडित राव बोलते थे, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेनापति। तो सेनापति कौन हुआ करता था? मिलिट्री कमांडर, ठीक है। जो उनकी आर्मी होती थी, आर्मी के जो हेड होते थे, जिनको मिलिट्री पावर्स होता था, वो होते थे सेनापति। एंड लास्ट वाले की बात किया, की जाए तो वो न्यायाधीश होते थे, जो कि जस्टिस होते थे। ऐसे तो जस्टिस जो होता था वो शिवाजी के अंडर होता था, बट उनके बाद की बात की जाए तो जो जस्टिस के हेड होते थे उसको न्यायाधीश बोला जाता था। तो इस तरीके से हम लोगों ने एट अष्ट प्रधान हम लोगों ने देखा एंड किसको क्या बोला जाता था ये एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से कवर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन का ही पार्ट है, यहाँ से दो क्वेश्चन निकल के आता है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये अब हम टैक्स के बारे में देखेंगे। तो देखिए शिवाजी के टाइम में दो टाइप का टैक्स लगता था, ठीक है। एक को चौथ बोलते हैं एंड दूसरे को बोलते थे सरदेशमुखी। तो जो चौथ था वो वन फोर्थ लगता था, वन फोर्थ कितना हो गया, पच्चीस परसेंट हो गया, ठीक है। तो ये किस पे लगता था, तो ये लगता था वॉज पेड टू मराठास, देखो was paid to Marathas so for not being subjected to Maratha raids. तो चौथ जो है मराठा का जो एरिया हुआ ना, उसके नियर बाई जो भी एरियाज हो गए वो लोग चौथ टैक्स देते थे। इसमें पच्चीस परसेंट उनको टैक्स देना होता था, जो भी प्रोड्यूस हुआ लैंड रेवेन्यू का वो देना पड़ता था। तो इसमें जो मराठास होते थे उनके किंगडम की, उनके रीजन की देखभाली भी करते थे एंड उनके ऊपर टैक्स भी नहीं करते थे, ठीक है। तो उनको सेफ रखते थे और पच्चीस परसेंट का टैक्स लेते थे। जबकि जो सरदेशमुखी है, सरदेशमुखी में दस परसेंट का टैक्स लिया जाता था और ये कहाँ लिया जाता था, तो ये उनके कंट्रोल में जो एरियाज आता था, ठीक है, Maratha claimed hereditary rights but which formed part of Mughal empire. तो ये तो छोड़ो, आप ये देखो कि जो सरदेशमुखी है टेन परसेंट टैक्स लिया जाता था, जो कि मराठास का एरिया होता था, ठीक है, लैंड रेवेन्यू है। तो जो भी मराठास के अंदर एरिया आया उस पर सरदेशमुखी लगा एंड जो मराठास के अंदर एरिया नहीं आया उस पर चौथ का टैक्स लगा, ठीक है। तो आई होप इतना आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट आ जाता है संभाजी, तो ये हम लोग अगले क्लास में करेंगे। तो हम लोगों ने आज शिवाजी एंड उनका एडमिनिस्ट्रेशन देखा, उनके सक्सेसर्स के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आप बताइएगा आपको वीडियो कैसी लग रही है, अगर अच्छी लगे तो लाइक करके हमें मोटिवेट कीजिएगा। And that's all in this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.